हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Bihar SSC 10+2 exam 2023 के ऑल शिफ्ट में पूछा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चंस हमारे आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स, इसके अलावा दोस्तों एसएससी के द्वारा कंडक्ट करवाए गए विभिन्न प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि Bihar SSC 10+2 exam 2023 में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में रहेगा। क्वेश्चन है हमारा, 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर रास बिहारी घोष ने। अब चलेंगे दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं एक साथ कवर करेंगे। ये हमारा ट्रेंड रहेगा दोस्तों, जिस टॉपिक से हम लोग क्वेश्चंस को उठाएंगे, यानी जितने आप लोगों के सिलेक्टेड टॉपिक्स हैं जहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एसएससी में, उन सभी टॉपिक से जो भी क्वेश्चंस उठाएंगे उनसे रिलेटेड जितने एक्स्ट्रा फैक्ट बनते हैं एक साथ हम लोग कवर कर लेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रास बिहारी घोष ने की थी और इसी अधिवेशन में कांग्रेस का दो दलों में यानी कि नरम दल और गरम दल में विभाजन हो गया था। वर्ष 1916 के लखनऊ अधिवेशन में तिलक और एनी बेसेंट के प्रयासों से यह दोनों दल पुनः एक हुए। कांग्रेस के इस अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिकाचरण मजूमदार ने की थी। दोनों फैक्ट बार बार पूछा जाता है दोस्तों। 1907 में सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का दो दलों में विभाजन हुआ था। पुनः 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में दोनों दल एक हो गए थे। 1907 में अध्यक्षता रासबिहारी घोष ने की थी और 1916 में अंबिकाचरण मजूमदार के द्वारा की गई थी। ध्यान रखेंगे, मोस्ट वन क्वेश्चन हैं, पूछे जाते हैं। आगे देखेंगे आप लोग, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी 28 दिसंबर 1885 को। आगे देखिएगा, तत्कालीन उस समय भारत के वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड डफरिन थे। नेक्स्ट फैक्ट है, प्रथम अधिवेशन यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन बंबई में हुआ था और इसमें कुल टोटल बहत्तर सदस्यों ने भाग लिया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन है? तो ए ओ ह्यूम माने जाते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी हैं। नेक्स्ट फैक्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष तो बदरुद्दीन तैयब जी हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट है और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से रिलेटेड, जो कि आपके एग्जाम्स में पूछे आते हैं, हम लोग एक साथ कवर कर लिए हैं। अब आगे चलेंगे दोस्तों, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, पुनः हम लोग क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान दीजिएगा आप लोग, मोस्ट इंपॉर्टेंट चार फैक्ट यहाँ पे पीडीएफ हमारे लगे हुए हैं।
पहला पीडीएफ है दोस्तों एसएससी जीडी 2024, आप लोग जानते हैं 20 फरवरी से इसका एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। इसमें दोस्तों जो आपके पाठ्यक्रम रखे गए हैं GK GS, जिसमें आपका जनरल साइंस भी शामिल है, current affairs व हिंदी के पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। तो दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं, इच्छुक हैं, तो पचास रुपये इसकी पेड फीस रखी गई है। नीचे हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग मैसेज कर कर ले सकते हैं। दूसरा जो पीडीएफ है दोस्तों बिहार एसएससी 10+2 2023, आप लोग जानते हैं इसका भी एग्जाम नज़दीक ही है, लगभग फरवरी में आयोजित किया जाएगा। इसमें जो आपका पाठ्यक्रम दोस्तों सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान व current affairs, इनके भी पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। अगर आप इच्छुक हैं दोस्तों तो व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर कर जुड़ सकते हैं। तीसरा पीडीएफ दोस्तों यूपी पुलिस कांस्टेबल 2023, आप लोग जानते हैं इनके पूरे पाठ्यक्रम को, जिनमें दोस्तों आपका GK GS current affairs general science भी शामिल है। इसके अलावा पुलिस व्यवस्था से संबंधित जो सामान्य अभिरुचि के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वह यूपी स्पेशल भी इसमें शामिल किया जाएगा। इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 40 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया जाएगा। इसलिए दोस्तों अगर आप इच्छुक हैं तो हंड्रेड रुपीज़ इसकी पेड फीस रखी गई, आप लोग व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर कर जुड़ सकते हैं। लास्ट पीडीएफ यहाँ पे रखा है दोस्तों यूपीपीएससी आरओ 2023 पीटी का दोस्तों, इसमें जो दो पेपर करवाए जाएंगे, पहला पेपर आपका सामान्य अध्ययन का होगा जिसमें 140 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और सेकंड आपका सामान्य अध्ययन होगा जिसमें छह टॉपिक से टोटल 60 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 40 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। नीचे हमारा व्हाट्सअप नंबर है, पेड फीस इसकी भी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। यहाँ पे दोस्तों एसएससी जीडी और बिहार एसएससी कंबाइन की मांग हो रही, जो कि नहीं किया किया जा सकता। आप लोग समझने का प्रयास कीजिए। एसएससी जीडी और बिहार एसएससी में दोस्तों डिफरेंस क्या है। एसएससी जीडी में सामान्य हिंदी भी आपके सिलेबस में शामिल है, लेकिन बिहार एसएससी में सामान्य हिंदी से क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। इसके अलावा बिहार एसएससी में दोस्तों बिहार जीके से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, बिहार स्पेशल से, लेकिन एसएससी जीडी में नेशनल लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों बिहार एसएससी में सामान्य विज्ञान से 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, एसएससी जीडी में कम पूछे जाएंगे, इसलिए यहाँ पे कंबाइन नहीं किया जा सकता और हम लोग किसी भी क्वेश्चंस पे रिस्क नहीं ले सकते। बाकी आपका दो पाठ्यक्रम बच रहा है दोस्तों मैथ व रीजनिंग, ये आप लोग वीडियोस देख के प्रैक्टिस कर लेंगे। इस तरह से आप लोगों की पूरी प्रिपरेशन पूरी हो जाती है। आगे चलेंगे दोस्तों हम लोग क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है दोस्तों जनगणना से लिया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे फैक्ट डाले गए हैं, आप लोग देखिएगा, रिवीजन जरूर कीजिएगा या फिर पीडीएफ लीजिए और अंडरलाइन लगा के एक अच्छी स्टडी करते हैं तो आपकी प्रिपरेशन अच्छी तरह से कंप्लीट हो जाती है। क्वेश्चन है 2011 की जनगणना का आदर्श वाक्य क्या है, ये क्वेश्चन रखा गया है। पुनः दोस्तों हम लोग 2011 से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस बनते हैं जनगणना से उनको एक साथ कवर कर लेंगे। क्वेश्चन है 2011 की जनगणना का आदर्श वाक्य क्या है, करेक्ट आंसर होगा हमारी जनगणना हमारा भविष्य। अब आगे चलेंगे दोस्तों 2011 से जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके फैक्ट बनते हैं एक साथ कलेक्ट करेंगे, ध्यान दीजिएगा। भारत में जनगणना की शुरुआत 1872 में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी। सबसे पहले ध्यान रखेंगे, हर दोस्तों फैक्ट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जितने आप लोगों के लिए आवश्यक हैं कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उनको पूरी तरह से डाल दिया गया है, और जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है उनको बिल्कुल भी नहीं डाला जा रहा है। ऐसा नहीं कि हम बहुत ज़्यादा फैक्ट ला रहे हैं।
सब कुछ ना हम पढ़ सकते हैं, सब कुछ ना हम याद रख सकते हैं और ना हम सब कुछ याद रखकर एग्जाम हॉल में जा सकते हैं और वहाँ परफॉर्मेंस कर सकते हैं। लेकिन जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जितने भी टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं उनको हम लोग मिस भी नहीं कर सकते। तो ध्यान दीजिएगा, पहला फैक्ट है भारत में जनगणना की शुरुआत अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी। अगला फैक्ट है भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुई थी। ये सारे फैक्ट बार बार पूछे जाते हैं, ध्यान दीजिएगा। आगे जनगणना संघ सूची का विषय ये भी पूछा जाता है बार बार दोस्तों, आप लोग जानते हैं भारतीय संविधान के अनुसूची सात में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूचियों का वर्णन है। संघ सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद को है। राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य के विधानमंडल को है। समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद व राज्य विधानमंडल दोनों को है। लेकिन अगर किसी भी विषय पर दोनों के मध्य विवाद उत्पन्न होता है तो भारतीय संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। अब यहाँ पे क्या है फैक्ट दोस्तों, जनगणना ये संघ सूची का विषय बार बार पूछा था, जनगणना किस सूची का विषय, ध्यान रखेंगे आप लोग। पुलिस व्यवस्था पूछा जाए तो ये राज्य सूची का विषय है, शिक्षा की सूची का विषय तो समवर्ती सूची का विषय है। इसका अर्थ ये हुआ कि जो समवर्ती सूची के विषय यानी कि शिक्षा, इस पर संघ व राज्य विधानमंडल दोनों कानून बना सकते हैं। लेकिन अगर किसी भी विषय पर दोनों की मध्य विवाद उत्पन्न होता है तो संघ यानी कि भारतीय संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। अब चलिए इस फैक्ट को पढ़ना शुरू करते हैं। जनगणना संघ सूची का विषय है जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद 246 में है, ये भी ध्यान रखेंगे। आगे चलिए, 2011 की जनगणना भारत की पंद्रहवीं व स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट रखिएगा दोस्तों। अगला पॉइंट है हमारा, 2011 की जनगणना के समय जनगणना आयुक्त कौन थे? तो डॉक्टर सी चंद्रमौली थे। कौन? Doctor C Chandramouli. अगला दोस्तों पॉइंट है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में कुल 640 जिले हैं। पूछा जा सकता है जनगणना 2011 के अनुसार भारत में टोटल कितने जिले हैं? तो 640 जिले हैं। इसका मतलब दोस्तों 2011 की जनगणना से बिहार स्पेशल को भी लेकर आएंगे, आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो थाने है, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है। नेक्स्ट फैक्ट, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला पूछा जाए दोस्तों तो दिबांग वैली है, जो कि अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला पॉइंट है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है, वाला राज्य कौन सा है दोस्तों? तो बिहार है। यहाँ पे जिला लिख गया है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, ध्यान रखेंगे, हम लोग बार बार पढ़ते चले आए हैं। और 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो अरुणाचल प्रदेश है। दोनों ध्यान रखेंगे। लिंगानुपात की बात होती है दोस्तों तो सबसे ज्यादा केरल का है, सबसे कम हरियाणा का है। साक्षरता की बात होती है तो सबसे ज्यादा केरल का है, सबसे कम बिहार का है। सारा चीज ध्यान रखेंगे। अगला फैक्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। आगे चलेंगे, भारत की साक्षरता दर कितनी है? तो 74.04% है, जिसमें पुरुष साक्षरता दर की बात की जाए तो 82.14% और महिला साक्षरता दर की बात की जाए तो 65.46% है। मोस्ट इंपॉर्टेंट डाटा रखे गए हैं। अगला पॉइंट है, सबसे कम जनसंख्या वाला जिला राज्य कौन सा है? तो सिक्किम है। और सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। ये थे दोस्तों जनगणना 2011 से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट। अभी फैक्ट और बाकी हैं दोस्तों जो हम लोग नेक्स्ट सीरीज में देखेंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा यहाँ पे सामान्य महत्वपूर्ण पुरस्कारों से रखा गया। आप लोग जानते हैं पुरस्कार से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन रखा गया है, उसका आंसर करेंगे। पुनः पुरस्कारों से संबंधित जितने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारा एक साथ क्लियर कर लेंगे। क्वेश्चन क्या है, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा पत्रकारिता के क्षेत्र में। किस क्षेत्र में? पत्रकारिता के क्षेत्र में। अब ध्यान दीजिएगा, आगे हमारा सारा पूरा डाटा रखा हुआ है यहाँ पे दोस्तों। सबसे पहले प्रमुख पुरस्कार और दूसरी तरफ है संबंधित क्षेत्र, यानी कि कौन सा पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है। अब पहला कौन सा दोस्तों? भारत रत्न है। भारत रत्न किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो मानव प्रयास के किसी भी क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन या फिर सेवा करने वाले व्यक्तियों को ये दिया जाता है। कौन सा पुरस्कार? भारत रत्न। अगला है ज्ञानपीठ पुरस्कार, ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। किस क्षेत्र में? साहित्य के क्षेत्र में। नेक्स्ट है दादा साहब फाल्के पुरस्कार, ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? फिल्म के क्षेत्र में। किस क्षेत्र में? फिल्म के क्षेत्र में। अगला है सरस्वती सम्मान, ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो साहित्य के क्षेत्र में। ये क्वेश्चन तो घुमा के भी पूछा जाता है दोस्तों, आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे इनमें से कौन सा साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, या डायरेक्टली पूछ लिया जाते हैं सरस्वती सम्मान या दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान या किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। ध्यान रखेंगे आप लोग, रिवीजन जरूर कीजिएगा और जैसे भी बने दोस्तों, या फिर ट्रिक लगाएं, कैसे भी करें, क्वेश्चंस को प्रिपरेशन करना जरूरी है, या फिर पीडीएफ लीजिए और अंडरलाइन लगा के एक अच्छी स्टडी कीजिए। अगला है दोस्तों व्यास सम्मान। व्यास सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट है ऑस्कर पुरस्कार, ऑस्कर पुरस्कार के क्षेत्र में दिया जाता है फिल्म के क्षेत्र में। नेक्स्ट है पुलित्जर पुरस्कार, ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट है बुकर पुरस्कार जो कि साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट है कलिंग पुरस्कार जो कि विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। फिर है ग्रैमी पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे हैं दोस्तों, ये क्वेश्चन पे जीके भी बार बार पूछा था। ग्रैमी पुरस्कार भारत के तीन बार दोस्तों ग्रैमी पुरस्कार विजेता कौन है? रिक्की केज हैं। अब ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? संगीत के क्षेत्र से, ये भी ध्यान रखेंगे। अगला दोस्तों नोबेल पुरस्कार, सबसे पहले ध्यान रखिएगा नोबेल पुरस्कार में यहाँ पे लिख दिया गया है नोबेल पुरस्कार टोटल छह क्षेत्रों में दिया जाता है, ये भी बार बार पूछा जाता है। अब कौन कौन से क्षेत्र में? तो साहित्य, शांति, साहित्य, चिकित्सा, भौतिकी, रसायन एवं अर्थशास्त्र, ये छह क्षेत्रों में दिया जाता है। क्वेश्चन पलट के भी पूछा जाता है, निम्न में से किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है। तब ऐसे में आप छह क्षेत्रों के नाम याद नहीं रखते तो ऐसे क्वेश्चन आप लोग सॉल्व नहीं कर सकते। अगला है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो निःशुल्क सेवा भावना, समाज कल्याण, एशिया और विश्व में मानव विकास से संबंधित समस्याओं के सफल समाधान के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रदान किया जाता है। बहुत सारे ट्रिक लगाने से भी दोस्तों रिलेटेड है, अगर थोड़ा सा लगाते हैं। कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में कौन व्यक्ति है उन्हें कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है, ऐसे हम लोग करंट अफेयर्स में भी क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। आगे चलेंगे, अगला हमारा है दोस्तों बोरलाग पुरस्कार। अब थोड़ा सा यहाँ पे कॉमन सेंस लगाए, बोरलाग क्या, नॉर्मन बोरलाग का नाम सुने होंगे, ये कौन है? विश्व में हरित क्रांति के जनक हैं। तो हरित क्रांति कृषि से संबंधित है। अब थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाए, कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है, तो ऐसे आप लोगों को आंसर मिल जाता है। क्या है दोस्तों? तो बोरलाग पुरस्कार दिया जाता है भारतीय वैज्ञानिकों को कृषि एवं संबद्ध वैज्ञानिक गतिविधियों के क्षेत्र में उनके बहुमूल्य योगदान हेतु बोरलाग पुरस्कार प्रदान किया जाता है। अगला है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, ये विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट है धन्वंतरी पुरस्कार, धन्वंतरी किस क्षेत्र से रिलेटेड है? तो चिकित्सा से है, तो चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला है ध्यानचंद पुरस्कार, मेजर ध्यानचंद का नाम आप लोग सुने होंगे, हॉकी प्लेयर भारत के दोस्तों क्या माने जाते हैं, ये आप लोग कमेंट करें, हॉकी के जादूगर माने जाते हैं। आप लोगों को कमेंट करने के लिए बताना था, आगे हम कमेंट के भी क्वेश्चंस देंगे। तो किस क्षेत्र से रिलेटेड हो गया? खेलों में जीवन भर की उपलब्धियों के लिए, ऐसे कॉमन सेंस लगाइएगा। द्रोणाचार्य पुरस्कार तो एक खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है, कोचों को जो कि प्लेयर की ट्रेनिंग देते हैं, क्या करते हैं? प्लेयर्स की ट्रेनिंग देते हैं। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन करंट अफेयर्स से आ रहा है दोस्तों। सबसे पहले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, पुनः मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को एक साथ उठा लेंगे, यानी कवर कर लेंगे। क्वेश्चन क्या है? हाल ही में मेक्सिको सिटी ग्रैंड प्री 2023 किसने जीती? करेक्ट आंसर होगा मैक्स वेरस्टेपेन ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखेंगे दोस्तों, ये आपके ट्रेंड में रहेंगे, आप लोग ध्यान दीजिएगा, हर शिफ्ट में आपके क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब चलिए एक साथ एक एक दोस्तों सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहला ये दोस्तों छः सात मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, ध्यान रखिएगा आप लोग, मैं बार बार बोलता हूँ सारे करंट अफेयर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट रखे गए हैं। पहला क्या है? इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023, ये किसने जीता? तो मार्को बेजेंची ने जीता। किसने? मार्को बेजेंची ने। नेक्स्ट है सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स 2023, ये कार्लोस सैंज ने जीता है। किसने? कार्लोस सैंज ने जीता है। अब चार एक साथ आप लोगों के लिए ट्रिक लगाने के लिए है। Italian grand prix 2023, Dutch grand prix 2023, Belgium grand prix 2023 और ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2023, ये चारों दोस्तों कौन जीते हैं? मैक्स वेरस्टेपेन ने जीते हैं। कैसे भी कीजिए, ट्रिक लगाइए, बार बार रिवीजन कीजिए, आपको उनकी प्रिपरेशन करनी ही होगी एक अच्छे एग्जाम के लिए। आगे चलते हैं दोस्तों, अब हम लोग यहाँ से करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ध्यान दीजिएगा आप लोग। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का ताज किसे पहनाया गया? तो माधुरी पटेल को। किन्हें? माधुरी पटेल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा? तो 126वां स्थान। कौन सा? 126वां स्थान। अगला देखिएगा, हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो एक सौ इकसठवां स्थान। कौन सा? एक सौ इकसठवां स्थान। नेक्स्ट, हाल ही में बयालीसवां एशियन शिखर सम्मेलन कहाँ प्रारंभ हुआ? तो ये इंडोनेशिया में हुआ। कहाँ पे? इंडोनेशिया में। अब एशियन का फुल फॉर्म आप लोग कमेंट करके बताएंगे दोस्तों, कमेंट जरूर कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे कमेंट बोला जाता है, फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ऐसा नहीं कि कहीं से कुछ देख लिए कहीं से कुछ देख लिए, कोई भी प्रिपरेशन नहीं होने वाली है। आप उसी भीड़ में चल रहे हैं जिसमें अधिकांश लोग चल रहे हैं। आप सवेरे टॉपिक्स को समझने का प्रयास कीजिए, जितने टॉपिक्स आपके ट्रेंड में रहेंगे और उन टॉपिक से जितने एक्स्ट्रा फैक्ट बनते हैं आप थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए, उनको पूरी तरह से कवर करने का प्रयास कीजिए। या तो इनको नोट डाउन कीजिए सारे टॉपिक्स को, या फिर दोस्तों पीडीएफ लीजिए या बार बार वीडियोस को रिवीजन कीजिए, वो सारे टॉपिक्स को आप लोग नोट डाउन कर लीजिए और उनसे रिलेटेड जितने एक्स्ट्रा फैक्ट हैं पूरी तरह से कवर कीजिए, क्योंकि वहीं से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आप लोग जानते हैं कि रिजल्ट आने से पहले इसका नॉर्मलाइजेशन होगा। नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया में दोस्तों क्वेश्चंस को समतुल्य बनाने के लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट बीस से पच्चीस टॉपिक्स चुन लिए जाते हैं और उन्हीं टॉपिक्स के इर्द गिर्द आपके हर शिफ्ट में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगला है दोस्तों, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो जॉर्जी गोस्पोदिनोव को किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? दक्षिण अफ्रीका में किया गया है। नेक्स्ट, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो रूस में किया जाएगा, इसीलिए दोनों एक साथ डाल दिए हैं। तेईस कहाँ हुआ? जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में, और चौबीस कहाँ होगा ब्रिक्स सम्मेलन? रूस में किया जाएगा। अब एक साथ जी ट्वेंटी भी डाल दिए हैं। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किस देश ने की? तो भारत के द्वारा की गई, आप लोग जानते हैं। और जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो ब्राजील के द्वारा किया जाएगा। किस देश के द्वारा? ब्राजील के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, लास्ट क्वेश्चन है करंट अफेयर से। क्वेश्चन है, अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2023 का सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? तो गंगूबाई काठियावाड़ी को मिला। एक मूवी है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस रखे गए हैं। आगे चलेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग जनरल नॉलेज यानी जीके के जो क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं और रिपीट होते रहते हैं, इजी टू मॉडरेट, उनको एक साथ कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा, सिलेक्टेड क्वेश्चंस डाले गए हैं। सबसे पहले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? करेक्ट आंसर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। अब चलिए एक साथ सॉल्व करना शुरू करते हैं। पहला, जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे। रिवीजन जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट है, भांगड़ा किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ये पंजाब का है। कहाँ का है? पंजाब का है। आगे चलते हैं हम लोग।
अगला दोस्तों, लोक चित्रकला की मधुबनी शैली, ये आप लोगों से मिस नहीं होना चाहिए। मधुबनी एक चित्रकला है जो बिहार राज्य से रिलेटेड है, मधुबनी आप लोग जानते हैं। तो क्वेश्चन है, लोक चित्रकला की मधुबनी शैली भारत के किस राज्य में प्रचलित है? बिहार में। नेक्स्ट, महाभारत का प्राचीन नाम क्या है? जय संहिता है। नेक्स्ट, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जेम्स चैडविक ने की थी। अगला है, लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की थी? आर्किमिडीज ने की थी। किसने? आर्किमिडीज ने की थी। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, तेल का एक बैरल लगभग किसके बराबर होता है? तो एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है। नेक्स्ट, बेंजीन की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा माइकल फैराडे ने। नेक्स्ट, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष पारित किया गया था? तो 1909 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? तो सीएसओ के द्वारा, यानी कि केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन के द्वारा की जाती है भारत में राष्ट्रीय आय की गणना। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा जे जे थॉम्सन ने। नेक्स्ट, हर्षचरित के लेखक कौन थे? करेक्ट आंसर होगा बाणभट्ट है। कौन है? बाणभट्ट है। अगला क्वेश्चन, दक्षिण एशियाई खेल परिषद का गठन किस वर्ष में हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरासी में होता। ये आपके ट्रेन में रहेंगे, आप लोग जानते हैं। खेल जगत से रिलेटेड क्वेश्चंस आप लोगों को दोस्तों पीछे से पूछे जाते हैं, आयोजन से पूछे जाते हैं, या फिर जो भारत ने सीरीज जीती हो या भारत में आयोजन हुआ, इस तरह से ढूंढ ढूंढ के क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसे हम लोग डालने का प्रयास कर रहे हैं। अगला है, गारो खासी तथा जयंतिया पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? तो मेघालय में है। और यहीं पे दोस्तों तीनों पहाड़ियों के नाम से तीन जनजातियां भी पाई जाती हैं। क्वेश्चन पलट दिया जाता है कि गारो जनजाति या खासी जनजाति या जयंतिया जनजाति, या तीनों के साथ पूछ लिया जाता है कि गारो खासी तथा जयंतिया जनजातियां किस राज्य में निवास करती हैं, तब भी आपका करेक्ट आंसर मेघालय होगा। अगला है, नीति आयोग का गठन कब किया गया था? करेक्ट आंसर होगा एक जनवरी 2015। मोस्ट हमारा क्वेश्चन आएगा नीति आयोग। आप लोग जानते हैं योजना आयोग की जगह पे नीति आयोग का गठन किया गया था एक जनवरी 2015 को। नीति का फुल फॉर्म भी पूछा था एनआईटीआई यानी कि national institute for transforming India. इनके प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो अरविंद पनगढ़िया थे। प्रथम सीईओ अमिताभ कांत थे। वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? सुमन के बेरी हैं। और इनके सीईओ कौन है दोस्तों? वर्तमान में नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो श्री बीवीआर सुब्रमण्यम है। ये सारे क्वेश्चंस आपके पीडीएफ में डाले जा रहे हैं। उसके बाद में दोस्तों नीति आयोग के अध्यक्ष की बात की जाए तो कौन होते हैं? जो प्रेजेंट में यानी कि प्रधानमंत्री होते हैं वही नीति आयोग के अध्यक्ष माने जाते हैं। तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला है प्राचीन पुस्तक से, आप लोग जानते हैं मोस्ट बड़ा क्वेश्चन रहेंगे यहाँ से। क्वेश्चन है मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? करेक्ट आंसर होगा विशाख दत्त। नेक्स्ट, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? कावेरी नदी पर। और रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? तो ये फुटबॉल से संबंधित है। सारा आप लोग कलेक्ट करके दोस्तों अपने दिमाग में रखेंगे, क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। आगे चलेंगे, थोड़ा देखिएगा दोस्तों, यहाँ हमारा आ गया दोस्तों वादक एवं वाद्य यंत्र। आप लोग जानते हैं हर शिफ्ट में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, पुनः यहाँ से जितने क्वेश्चन बनते हैं एक साथ कवर कर लेंगे। क्वेश्चन क्या रखा गया है?
पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? करेक्ट आंसर होगा सितार से। किससे? सितार से। अब चलिए एक साथ सॉल्व कर लेते हैं। अभी एक एक क्वेश्चन बनाएंगे दोस्तों, हम लोग सॉल्व करेंगे, हमेशा कंफ्यूज रहेंगे यहाँ से कि कौन तबला से हो गया, कौन सितार से हो गया, कौन बांसुरी से हो गया, कौन शहनाई से हो गया, कौन संतूर से हो गया। एक साथ सॉल्व करने का सिस्टमेटिक ढंग से दोस्तों स्ट्रेटेजिकल आप लोग तैयारी करने का प्रयास कीजिए, तब आप भीड़ से आगे रहेंगे। अब देखिएगा दोस्तों, एक तरफ वादक दिया गया है, दूसरी तरफ वाद्य यंत्र के नाम दिए गए हैं। अब सबसे पहले सॉल्व करते हैं। पंडित रविशंकर, निखिल बनर्जी और विलायन खां, ये तीनों सितार वादक हैं जो कि आपके एग्जाम से पूछे जाते हैं। जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं सारे सारे डाल दिए गए हैं। उसके बाद जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खां और गुदई महाराज, तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और ये तीनों तबला वादक हैं। नेक्स्ट हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष और रोनू मजूमदार मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये तीनों बांसुरी वादक हैं। अगला देखेंगे हम लोग अमजद अली खां, अलाउद्दीन खां और अली अकबर खां, ये तीनों सरोद वादक हैं। क्या है? सरोद वादक हैं। बस दो पॉइंट और रह गया है। पहला उस्ताद बिस्मिल्लाह खां मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये किससे संबंधित है? शहनाई वादक हैं। और शिव कुमार शर्मा, एक ही नाम यहाँ पे भी ध्यान रखेंगे, ये संतूर वादक हैं। इतना कलेक्ट करके जैसे भी आप लोग रखेंगे दोस्तों तो आप लोगों के क्वेश्चंस यहाँ से मिस नहीं होंगे, क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे, आप लोगों को दोस्तों निगेटिव मार्किंग का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब चलिए पंचवर्षीय योजना आप लोगों का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट एक साथ ले आए हैं। सबसे पहले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, पुनः उनका आंसर करेंगे, उसके बाद सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट को एक साथ कवर कर लेंगे। क्वेश्चन क्या है? प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? करेक्ट आंसर होगा हेराड डोमर मॉडल, ये ध्यान रखेंगे। अब चलिए एक साथ सॉल्व करते हैं। प्रथम पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी, वो सारी चीजें डाल दिए गए हैं। डाटा ज्यादा नहीं दोस्तों, लेकिन आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने बनते हैं उनको मिस भी नहीं किया गया है। पहला पॉइंट है प्रथम पंचवर्षीय योजना की अवधि, तो एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से इकतीस मार्च उन्नीस सौ छप्पन, ये ध्यान रखेंगे। मुख्य उद्देश्य था कृषि विकास। नोट देखिएगा यहाँ पे, इस योजना काल के दौरान कई बड़ी सिंचाई परियोजनाएं जैसे भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर नदी घाटी परियोजना और ब्यास परियोजना शुरू की गई। ये भी क्वेश्चन घुमा के पूछा जाता है ये कौन सी पंचवर्षीय योजना के दौरान भाखड़ा नांगल परियोजना शुरू की गई थी, तो प्रथम पंचवर्षीय योजना आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला पॉइंट है दोस्तों दूसरी पंचवर्षीय योजना से क्या है, दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी, तो एक अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन से इकतीस मार्च उन्नीस सौ इकसठ, जो एसएससी में पूछे गए उनको मिस नहीं करने हैं। अब ये किस मॉडल पर आधारित थी, तो पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। इसका मुख्य उद्देश्य था औद्योगिक विकास। क्या था? औद्योगिक विकास। अब नोट देखिएगा, दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान ही राउरकेला, भिलाई और दुर्गापुर में इस्पात कारखाने क्रमशः जर्मनी, रूस और ब्रिटेन के सहयोग से लगाए गए थे। यानी राउरकेला, भिलाई व दुर्गापुर इस्पात संयंत्र द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान लगाए गए थे। क्रमशः किस किस देश के सहयोग से, तो जर्मनी, रूस और ब्रिटेन। यानी कि राउरकेला जर्मनी के सहयोग से, भिलाई रूस के सहयोग से और दुर्गापुर ब्रिटेन के सहयोग से। ये सभी क्वेश्चन पूछा आता है एसएससी में पलट पलट के। आगे चलेंगे हम लोग।
अब तीसरी पंचवर्षीय योजना देखेंगे, जितने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। किस पंचवर्षीय योजना के दौरान हरित क्रांति शुरू हुई थी? तो तृतीय पंचवर्षीय योजना है। अगला पॉइंट है, किस पंचवर्षीय योजना का सबको सबसे असफल माना जाता है? तो भी तीसरी पंचवर्षीय योजना ही है। क्यों? अब ये नोट में लिख दिया गया है। तीसरी पंचवर्षीय योजना की असफलता के मुख्य कारण भारत चीन युद्ध जो कि उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, ये भी ध्यान रखेंगे। जी के पूरी तरह से क्लियर हो जाता है, इनसे पूछा भी जा सकता है। दूसरा भारत पाक युद्ध जो कि उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था तथा अभूतपूर्व सूखा जो कि उन्नीस सौ छियासठ में पड़ा था, इसलिए तीसरी पंचवर्षीय योजना बिल्कुल असफल रही थी। अब चलिए चतुर्थ पंचवर्षीय योजना से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? तो चौथी पंचवर्षीय योजना है। और अगला पॉइंट है, किस पंचवर्षीय योजना में इसरो, आप लोग जानते हैं इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, यानी भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी का नाम इसरो है, जिसका मुख्यालय बंगलुरु में है। पॉइंट क्या है, किस पंचवर्षीय योजना में इसरो की स्थापना की गई? तो भी चौथी पंचवर्षीय योजना है। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनको मिस नहीं किया जा सकता, उनको हम लोग छोड़ नहीं सकते क्वेश्चंस को। आगे चलेंगे, पांचवी पंचवर्षीय योजना देखेंगे। क्या यहाँ से है दोस्तों? तो गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता पर बल किस योजना का मुख्य उद्देश्य था? पांचवी पंचवर्षीय योजना का। अगला पॉइंट है, किस पंचवर्षीय योजना में पहली बार गरीबी हटाओ का नारा दिया गया? तो भी पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान। अगला पॉइंट है, कौन सी पंचवर्षीय योजना जो केवल चार वर्ष ही चली थी? बार बार पूछा गया, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो पांचवी पंचवर्षीय योजना है। और लास्ट फैक्ट है पांचवी पंचवर्षीय योजना से, किस पंचवर्षीय योजना में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली की स्थापना की गई? तो भी पांचवी पंचवर्षीय योजना भी है। अब छठी देखेंगे दोस्तों, जो कि हमारा लास्ट फैक्ट होगा। पुनः छह आप लोगों की बस्ती, आप लोग जानते हैं टोटल बारह पंचवर्षीय योजना चली थी। अब छह एक सेट में हम लोग यानी कि अन्य वीडियोस में क्लियर कर लेंगे या फिर अन्य पीडीएफ में भी क्लियर करेंगे। क्या है दोस्तों, किस पंचवर्षीय योजना में शिवरमन समिति, ये भी डाल दिया गया है कि सिफारिश पर राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड, जिसका फुल फॉर्म होता है National Bank for Agriculture and Rural Development, Hindi में बात करें तो राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक। ये क्वेश्चन भी पलट के पूछा जाता है कि किस समिति की सिफारिश पर नाबार्ड की स्थापना हुई थी, तो शिवरमन समिति है, इसलिए इसको भी डाल दिया गया है। अब एक साथ पढ़ते हैं, किस पंचवर्षीय योजना में शिवरमन समिति की सिफारिश पर राष्ट्रीय ग्रामीण कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड की स्थापना हुई थी, तो छठी पंचवर्षीय योजना है। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.